प्रभाकर, कोर्ट ने क्या कुछ कहा है जमानत देते हुए, ये तो आप बताइएगा, लेकिन अभी संजय सिंह को सुन रहे थे, अब उम्मीद है कि जल्द ही उनके दोनों नेता भी बाहर आ जाएंगे, अब ऐसी इस जमानत से उम्मीद लगाई जा रही है।
देखिए, इस मामले में प्रत्येक केस, प्रत्येक व्यक्ति का, जैसे अरविंद केजरीवाल के फैक्ट्स अलग हैं, Manish Sisodia के फैक्ट्स अलग हैं। Manish Sisodia के मामले में इस बात को ऐसे समझना होगा कि Manish Sisodia के तीसरे बार ये मामला सुप्रीम कोर्ट आया था। दो बार यहाँ से मामले में सुप्रीम कोर्ट से Manish Sisodia को निराशा हाथ लगी थी। पिछली बार अक्टूबर में, पिछले साल अक्टूबर में सुप्रीम कोर्ट ने उनकी जमानत याचिका डिस्पोज ऑफ करते हुए कोर्ट ने कहा था कि छः से आठ महीना में अगर आपके मामले में ट्रायल पूरा नहीं होता है तो आप दोबारा जमानत की अर्जी लगा सकते हैं। और उसके बाद फिर निचली अदालत से Manish Sisodia ने निचली अदालत में अर्जी लगाई थी, फिर वहाँ से राहत नहीं मिली, मामला फिर हाई कोर्ट आया, वहाँ से राहत नहीं मिली, फिर मामला सुप्रीम कोर्ट आया और सुप्रीम कोर्ट इस बात से कन्विंस हुआ, चूंकि सुप्रीम कोर्ट में बार बार ये बात ED और CBI की तरफ से दलील दी जा रही थी कि दरअसल ट्रायल में डिले इसलिए हो रहा है कि Manish Sisodia के तरफ से सहयोग नहीं किया जा रहा है। Manish Sisodia के तरफ से आ, आ, सहयोग अगर होता तो ट्रायल शुरू हो चुका होता। तो कोर्ट कन्विंस नहीं हुआ। ED और CBI की तरफ से बार बार कहा जा रहा था कि Manish Sisodia बार बार कुछ डॉक्यूमेंट्स मांग रहे हैं या बार बार एडिशनली डॉक्यूमेंट सप्लाई करने की बात हो रही है और उसके चलते ट्रायल शुरू नहीं हो पा रहा है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ED और CBI की इस दलील में दम नहीं है। Manish Sisodia ने जो मांग की और जिस तरह डॉक्यूमेंट्स की बात की उस पर कभी भी ट्रायल कोर्ट ने कोई आपत्ति दर्ज नहीं कराई। तो जो कि पिछली बार जब सुप्रीम कोर्ट इस मसले पर फैसला सुरक्षित कर रहा था तब कोर्ट ने पूछा था कि अभी भी आप बताने की स्थिति में नहीं है कि आपका ट्रायल कब, कब तक पूरा होगा, अभी तक तो क्या ये कब तक चलेगा और कब तक Manish Sisodia को आप सलाखें सलाखों के पीछे रखेंगे। तो आज सुप्रीम कोर्ट ने Manish Sisodia को जमानत देते हुए कहा कि Manish Sisodia को स्पीडी ट्रायल का अधिकार है जिसे उस उन जिससे उनको वंचित किया जा रहा है।
जी।
ये इसलिए जानना जरूरी है कि Manish Sisodia सत्रह महीने से जेल में हैं और जो बातें ये कि जमानत देते समय या जमानत का विरोध करते समय जो जांच एजेंसियां बार बार इस तरह की दलील देती हैं कि अगर जमानत दे दिया गया आरोपी को तो केस को प्रभावित कर सकते हैं, सबूतों से छेड़छाड़ कर सकते हैं, तो इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि Manish Sisodia तो एक बात यह है कि वो एक सामाजिक आदमी है, वो राजनीति से जुड़े हुए हैं, वो देश छोड़कर चले जाएं या भाग जाएं ऐसा नहीं दिखता। दूसरी बात ये कि जितने एविडेंसेज आने थे वो आ चुके हैं और सारे कागजात ED और CBI के कस्टडी में हैं और तो वो सारे डिजिटल फॉर्म में हैं, तो ऐसे में उसमें छेड़छाड़ करने की कोई गुंजाइश नहीं है। और एक बात कोर्ट ने फिर भी एक बात और कही कि कितने समय तक इनको रखेंगे, चूंकि स्पीडी ट्रायल नहीं हो रहा है उसमें Manish Sisodia की कोई गलती नहीं है। हालांकि ED और CBI की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में बातें, ये दलील बार बार कही जा रही थी कि Manish Sisodia के चलते ही ट्रायल में ढीले हो रहा है। कोर्ट ने उस इन तमाम आपत्तियों को खारिज कर दिया। एक महत्वपूर्ण बात यह भी कि जब कोर्ट ने जमानत दी तो ED और CBI की तरफ से एएसजी ने कोर्ट के सामने कहा कि जिस तरह की शर्त अरविंद केजरीवाल को जमानत देते समय लगाई गई थी उस तरह की शर्त लगाई जानी चाहिए कि Manish Sisodia मुख्यमंत्री कार्यालय नहीं जाएंगे, Manish sisodia सचिवालय नहीं जाएंगे। लेकिन जस्टिस गवई ने कहा कि हम ऐसा कोई आदेश पारित नहीं करेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने कोई ऐसा आदेश पारित नहीं किया है। तो इस लिहाज से ये एक तो पहली बात ये कि Manish sisodia के लिए राहत की बात है, उनकी पार्टी के लिए राहत की बात है। दूसरी बात ये कि आ, उनके उनकी पार्टी के लोग इसे सेलिब्रेट करेंगे, लेकिन Delhi के लोग और Delhi में चूंकि Manish sisodia का जो आ, कहें अगर Delhi में शिक्षा व्यवस्था का पोस्टर बॉय रहे हैं Manish sisodia, तो अब Manish sisodia जब आएंगे, बाहर आएंगे, तो हो सकता है कि बहुत लोग इस बात पर जश्न भी मनाएं Delhi वाले, जिन्हें लगता है कि Manish sisodia ने एजुकेशन के लिए कुछ किया है। तो सियासत में निश्चित तौर पर जैसा संजय सिंह कह रहे थे कि पिछले सत्रह महीने से उनको आ, उनको आ, जेल में रखा गया था और बेवजह रखा गया था, तो ये बातें सियासी बातें चलती रहेंगी, ये बातें होती रहेंगी। लेकिन कोर्ट ने जो आ, जिस बात का संज्ञान लिया वो ये कि Manish sisodia के मामले में ट्रायल अभी शुरू ही नहीं हुआ है, स्पीडी ट्रायल, और जब तक ट्रायल शुरू नहीं हुआ, चूंकि पिछली बार कोर्ट ने कहा था कि आप ट्रायल कब तक पूरा करेंगे, फिर कोर्ट, कोर्ट ने ही कहा था कि छः महीना से छः से आठ महीना में आप ट्रायल कंक्लूड कीजिए, जो अब तक ट्रायल नहीं हो रहा है वो हुआ, ये पिछले साल अक्टूबर महीने की बात थी, ये अगस्त का महीना है। तो कोर्ट ने कहा कि अब Manish sisodia को जमानत दी जानी चाहिए। और कोर्ट ने साथ साथ ये भी कहा कि जो आरोप ED और CBI की तरफ से लगाया गया कि ट्रायल में डीले की वजह Manish sisodia खुद हैं, उसे कोर्ट ने कहा कि ऐसा नहीं है, क्योंकि इस बात को ट्रायल कोर्ट ने भी नहीं माना है और हाई कोर्ट ने भी नहीं माना है। तो ये बहुत बड़ी राहत की बात है Manish sisodia के लिए, उनके परिजनों के लिए। Manish sisodia की पत्नी बीमार रहती हैं तो उनके लिए भी राहत की बात है, उनकी पार्टी के लिए राहत की बात है और निश्चित तौर पर ऑपोजिशन के लिए भी राहत की बात है, क्योंकि अब Manish sisodia के नाम पर इस तरह की बातें होंगी कि Manish sisodia को बेवजह जेल में रखा गया। हालांकि तमाम तकनीकी बातें हैं, एक आरोप है Manish sisodia पर कि Manish sisodia जब Delhi में शिक्षा मंत्री के साथ साथ आबकारी मंत्री थे, एक शराब नीति अब आई, एक पॉलिसी आई और उस पॉलिसी को लेके घोटाले के आरोप हैं, और चूंकि उस, उस डिपार्टमेंट का घोटाला है जिसके मुखिया Manish sisodia हैं, तो उन पर गंभीर आरोप हैं। तो ये चूंकि हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट ने जो जमानत दिया है वो केवल इस आधार पर दिया है कि ट्रायल में डीले हो रहा है, तो वो जो उन पर आरोप हैं, आरोप अभी भी रहेंगे, जो उनके खिलाफ बातें हो रही हैं, जो ट्रायल होगा वो सब चीज़ें होंगी। लेकिन ये निश्चित तौर पर इस मामले में ये बातें कही जा, जो उनके तरफ से कही जाएंगी कि उनको गलत ढंग से गिरफ्तार किया गया था, गलत ढंग से फंसाया गया है, लेकिन दूसरी तरफ से ये बात कही जाएगी कि केवल जमानत मिली है, ट्रायल में विलंब होने की वजह से मिली है, अदालत ने क्लीन चिट नहीं दिया है।
जी।
तो इसी तरह की बहस होगी, इसी तरह के आरोप प्रत्यारोप लगेंगे। लेकिन आज की बड़ी खबर, राहत की खबर Manish sisodia, उनके परिवार, उनकी पार्टी के लिए कि Manish sisodia करीब सत्रह महीने सलाखों के पीछे रहने के बाद अब खुली हवा में सांस ले पाएंगे, जेल से बाहर आएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। ठीक है प्रभाकर, आपके पास आते हैं।